Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ गोंद के लड्डू। ये लड्डू हमारी इम्यूनिटी को मजबूत रखेंगे और यही तो हमें चाहिए। तो आज हम बड़ी ही आसानी से ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स डालकर गोंद के लड्डू बनाएंगे, वो भी बिल्कुल सही माप के साथ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ मैंने 350 ग्राम बादाम लिए हैं और 350 ग्राम ही काजू लिए हैं। साथ ही इसमें 100 ग्राम खसखस डालेंगे और एक टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर लिया है और 100 ग्राम ही मगज़ लिए हैं और 100 ग्राम ही मैंने गोंद लिया है, एडिबल गोंद। ड्राई फ्रूट्स आप कम या ज़्यादा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। और यहाँ पे मैंने एक नारियल को ग्रेट करके लिया है। इस तरह का एक नारियल गोला आता है सूखा, उसको ग्रेट करके लेना है और 800 ग्राम गुड़ लेना है और साथ ही एक किलो आटा लेना है। आटा थोड़ा सा जिस तरह से चपाती बनाते हैं उससे मोटा होना चाहिए गेहूं का आटा। अब सबसे पहले कढ़ाई में मैं थोड़ा सा घी ले लेती हूँ। यहाँ करीब मैंने फोर फाइव टेबल स्पून जितना घी लिया है। इस पूरे लड्डू बनाने के प्रोसेस में हमें टोटल एक के जी घी लगेगा। अब घी जब हल्का गर्म हो जाए तब उसमें हम गोंद को डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये बिल्कुल साइज में डबल हो जाता है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, नहीं तो ये तेज़ आंच पर बाहर से जल जाएगा। तो इस तरह से हम पूरा गोंद फ्राई कर लेंगे। अब इसी घी में हम मगज़ डाल देंगे और साथ ही खसखस डाल देंगे और इसमें हम जो नारियल को ग्रेट करके लिया था वो भी इसी में डालकर पूरे एक मिनट के लिए इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर ही भून लेंगे। इस तरह से ड्राई फ्रूट्स को सेक कर डालने से ये लड्डू काफ़ी दिनों तक ख़राब नहीं होते। इन लड्डुओं में हमने खसखस भी ऐड की है। खसखस ख़ास तौर से जॉइंट्स पेन के लिए रामबाण है, तो आप ज़रूर ऐड करें इसमें। अब इस तरह से इनको मैंने एक मिनट के लिए भून लिया है, तो इनको प्लेट में निकाल लेते हैं। आप चाहो तो खसखस को अलग से भूनकर पीस भी सकते हो। और अब इसी कढ़ाई में एक टेबल स्पून घी डालकर काजू और बादाम को भी बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर भून लेना है, जिससे कि ये अच्छा सा क्रंच आए इन ड्राई फ्रूट्स का। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। आप चाहो तो आप इसमें मखाने भी ऐड कर सकते हो। कुछ लोग इसमें किशमिश भी ऐड करते हैं, तो आप उसको भी भूनकर ऐड करें। तो इस तरह से काजू और बादाम को भूनते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो काजू हल्का सा पिंकिश कलर का होने लगा है। तब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इन ड्राई फ्रूट्स को इस तरह से मैं चॉपर में डालकर चॉप कर लूँगी, बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में। अगर आपको इस तरह के छोटे-छोटे टुकड़े पसंद ना हो तो आप इसको मिक्सर ग्राइंडर में डालकर भी इनका एक पाउडर बना सकते हो और मिक्सर ग्राइंडर में डालकर भी आप इसको प्लस मोड में चलाकर छोटे-छोटे टुकड़े कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने ड्राई फ्रूट्स पीस लिए हैं। इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े हो चुके हैं। एक अच्छा सा मुंह में जब लड्डू के साथ बाइट आता है ड्राई फ्रूट्स का तो वो काफ़ी अच्छा लगता है। तो इस तरह से मैंने पूरे ड्राई फ्रूट्स के इस तरह से टुकड़े कर लिए हैं।
अब यहाँ ये गोंद है, बिल्कुल ठंडा हो चुका है, तब इसको इस तरह से चौड़े से बर्तन में लेकर इस तरह की बिल्कुल फ्लैट कटोरी लेनी है और इस तरह से प्रेस करते हुए इसका बिल्कुल चूरा कर लेना है। बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े हो जाएंगे इसके। इस तरह से प्रेस करते बहुत ही आसानी से बिल्कुल चूरा हो जाता है गोंद का। तो इस तरह से पूरा गोंद का मैंने चूरा कर लिया है। अब यहाँ कढ़ाई में करीब आधा किलो घी ऐड कर देते हैं। ये बचा हुआ घी हम बाद में यूज़ करेंगे। अब घी हल्का गर्म हो चुका है, तब उसमें हम ऐड कर देंगे ये गेहूं का आटा। गेहूं का आटा हल्का सा मोटा होना चाहिए, जिस तरह से चपाती बनाते हैं उससे हल्का सा मोटा है। तो इस गेहूं के आटे को हमें अच्छे से भून लेना है। इस तरह से अच्छे से घी डालकर, लड्डुओं में बहुत ही अच्छे से घी डालते हैं तभी बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं, नहीं तो बहुत ही सूखे सूखे बनते हैं। तो इस तरह से बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे भुनना है, बिल्कुल तेज़ आंच पे नहीं भुनना है, नहीं तो बहुत ही जल्द जल जाएगा आटा। अभी आपको लग रहा होगा कि आटे में घी कम है, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट है घी। इस तरह से हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे भुनते रहना है। धीरे धीरे आप देखोगे कि ये आटा बिल्कुल घी छोड़ने लगता है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ढीला होता रहता है। और इसको हमें करीब 10 से 15 मिनट के लिए भुनना है, जब तक ये बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। और इस तरह का हमें इसको भुनकर तैयार करना है। इसमें मैंने बिल्कुल भी और घी ऐड नहीं किया है। धीरे धीरे भुनते भुनते ही अपने आप इसी तरह का हो जाता है, आप देख सकते हो। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं या एक बड़े से बर्तन में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे एक मैंने बड़ी सी परात में इस आटे को निकाल लिया है। और अब इसमें सभी ड्राई फ्रूट्स, नारियल और गोंद भी डाल देंगे। अब इसमें पिसी हुई काली मिर्च भी ऐड कर देना है और इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हो आटे में सभी ड्राई फ्रूट्स अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तब एक पैन में हम बचा हुआ घी डालकर गरम कर लेंगे। यहाँ एक के जी घी लिया था, तो उसमें जो भी घी बचा है वो लास्ट में हम इसमें गुड़ में डालकर मिक्स करेंगे। तो अब घी गर्म हो जाए तब उसमें हम गुड़ डाल देंगे। गुड़ यहाँ पे मैंने 800 ग्राम लिया है। इसमें भूल कर भी पानी नहीं डालना है, नहीं तो लड्डू बहुत जल्द ख़राब हो जाएंगे और बिल्कुल हार्ड बनेंगे, सॉफ्ट लड्डू बनकर तैयार नहीं होंगे। तो गरम-गरम घी में जब हम गुड़ को डालते हैं तो ये बहुत ही जल्द मेल्ट हो जाता है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर इसको बीच-बीच में इस तरह से चलाते हुए बस गुड़ को हमें मेल्ट करना है। और आप देख सकते हो गुड़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच इलायची का पाउडर और इसको डालकर भी एक बार मिक्स कर लेते हैं। और ये गुड़ का जो सिरप है तैयार है।
और अब इस गरम गरम गुड़ के सिरप को इस ड्राई फ्रूट्स और आटे के मिक्सचर के ऊपर डाल देंगे और इस गरम गरम को ही अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे कि ये आटे में और ड्राई फ्रूट्स में काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए। इस तरह से दो स्पैचुला लेकर इस तरह से हमें मिक्स करना है। और आप देख सकते हो सभी चीज़ों को मिक्स कर दिया है मैंने। अभी ये मिक्सचर बहुत गर्म है, हल्का ठंडा होने के बाद इसका हम लड्डू बनाएंगे। ये मिक्सचर हल्का सा गर्म रहना चाहिए जब भी इसके लड्डू बन पाएंगे। बिल्कुल ठंडा होने के बाद लड्डू नहीं बन पाएंगे। तो आप जिस भी साइज के पसंद करते हो लड्डू बनाना, उस साइज के लड्डू बनाकर तैयार करें। तो लीजिए ये तैयार हैं ये गोंद के लड्डू। तो आप भी इन लड्डुओं को बनाकर ट्राई कीजिए और इनको महीनों तक हम स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये हमारी इम्यूनिटी तो बूस्ट करते हैं, साथ ही हमारे शरीर को ये गर्माहट भी देते हैं। तो रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।